हमारे सुरक्षाबलों और मावादियों में मुलबेड़ हुआ है और जिसमें साचिम में अभी तक 28 बोड़ी मिलने की जानकारी है अब तक का ये बहुत बड़ा आपरेशन हुआ है और इस सफलता के लिए मैं अपने जवानों को बहुत बहुत बधाई जेता हूँ उनके साहस को हम नमन करते हैं मावाद अंतिम साहस गिन रहे हैं और बहुत जल्दी छतिगड़ में सांती स्थापित होने वाली है चतिसगड़ में सुरक्षा बलो ने शुक्रवार को मावादियों के खिलाफ सबसे बड़ा ओपरेशन चलाया जिला दंतिवाड़ की बारसूर पियस के ग्राम थुल थुली और जिला नारायनपूर की ओच्छा पियस के ग्राम नेंदूर की जंगलों में नकसल विरोधी अभियान चल रहा है चार अक्टूबर को मुटभेड के दोरान डियारजी, दंतिवाड़ा, नारायनपूर और स्टीफ ने सयुक्त अभियान चला कर करीब तीन दर्जन से ज़्यादा माववादियों को मार गिराया अब तक को लेक 31 नकसलियों के शव बरामत कर लिए गए हैं, तलाशी अभियान अभी भी जारी है वहीं डियारजी के एक जवान के खायल होनी की खबर है 36 गड़ के मुख्य मंत्री विश्णू देव साय ने ऑपरेशन को लेकर वीती शाम बात की थी जिसमें उन्होंने 36 गड़ के लोगों को माववाद खत्म होनी का आश्वासन दिया और बताय था कि किस तरह जवान इस लक्ष के साथ काम कर रहे हैं आज नारायनपूर और दंतेवाडा के सीमा में जो अभुजमाड छेत्र है उसमें हमारे सुरक्षाबलों और माववादियों में मुणवेड़ हुआ है और जिसमें साचिम में अभी तक 28 गोड़ी मिलने की जानकारी है और पई हथ्यार उसमें मिले हैं और मैं समता हूँ कि अब तक का ये बहुत बड़ा आपरिशन हुआ है और इस सफलता के लिए मैं अपने जवानों को बहुत-बहुत बधाई जेता हूँ उनके साहस को हम नमन करते हैं अब डबल इंजिन सरकार के कारण हम लोग मजबूती के साथ लड़ रहे हैं और मावाद अंतिन सास गिन रहे हैं और बहुत जल्दी छतिजगर में सांती स्थापित होने वाली है और आज हम विजापूर के दोरे में थे तुहाँ पर नकसल पिडित लोगों से मिले भी और आज की घटना के बाद साइद उनको और विश्पास उनका बढ़ गया होगा पिनिश्ची तुरुप से चतिजगर से महावाद का मनलब समापन होने वाला है प्रेमात अमित साजी की जो डेट दी हैं रखाएं कि इसके पहले पहले समाप्ष कर लेंगे चतिजगर को नकसलवाद तक पूरे देश से नकसलवाद समाप्ष हो जाए और उनकी सोथ का नूर्प हमारे जवानिया चतिजगर में भी मुकाबला कर रहे हैं